मारनी सभासदो मारनी सभापती जी में प्रस्ताव करता हूं कि महमाहिम राष्ट्रपती जी ने उन्तीस जन्वरी दोजार अठारा को संसत की दोनो सभाव को संमिलित बेठक में जो अभीभासन दिया है उसके लिए राजे सभा के वर्तमान सत्र में उपस्पित सभी सदस्य और राष्ट्रपती के प्रती अपनी हादिक उतग्यता ग्यापित करते हैं मने सभापदी महुदर आज मेरे लिए बहुत हर्स का विशाय है क्योंकि आज महान सदन के माध्यम से और इत्यासिक सदन के माध्यम से राष्ट्र निर्मान की जो प्रक्रिया चल रही है उसमें मैं अभी सम्मिलित होने जा रहा हूँ आज मुझे बोलने का मौका देने के लिए मैं आपके प्रती आभार व्यक्त करता हूँ और गुजरात के विधान मंडल और गुजरात की जनता के प्रती भी आभार व्यक्त करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे यहाँ चुनकर भेजा तो मैं इस सदन महान सदन के सदस्य के रूप में आप सब के बीच में खड़ा हूँ मन्य सभापती महोदय राष्टपती जी के अभीबासन को अगर ध्यान से देखे तुम्हने बहुत सारी चीजों पर इस सरकार की उपलब्दियों को हम सब के सामने रखा है मगर जब इस पर आम तोर पर सदन के बाहर भी चर्चा होती है तिस उपलब्दियों पर अनेक प्रकार की टिका टिप्पनिया होती है कुछ मरमग्य उसका विसलेशन भी करते हैं और जब मैं वो विसलेशन को देखता हूं तब मुझे लगता है महदय विसलेशन का स्वागत जरूरी है मगर उसमें अलग द्रश्टी कौन भी मैं जोगना चाहता हूं हमने ये देखना पड़ेगा महदय कि ये जो अभी सरकार की उपलब्दिया है वो सरकार को विरासत में क्या मिला सरकार ने जब कामका समाला तब सरकार के पास विरासत में क्या था जीस प्रकार का गड़ा था वो गड़ा भरने में ही सरकार का बहुत सारा समय गया है और गड़ा भरने के बाद इन उपलब्दियों को एक अलग नजर ये से सभापति महोगए देखने अब सुनिये सब्सक्राइब कर दोजार तेरा में देश की जो स्थिती ती उसको हमें याद करना पड़ेगा दोजार तेरा में देश की स्थिती क्या थी देश एक ऐसे प्रस्थन के वथार के नीचे जी रहा था कि इस देश किस दिसा में जा रहा है देश का भविश्य क्या होगा ये महान देश अपनी विकास की गति को कहीं रोग तो नहीं देगा इस प्रकार का एक भाय का वथार जवान सीमा की रक्षा का रक्षा करने वाले जवान सरकार की अनिनायक्ते के कारण अपने सवरे का प्रदसन भी नहीं कर सकते हैं यू आक्रोसित था 12 लाग करोड रुप्य के घपले घोटा ले ब्रश्टाचा स्कैन की एक सिरीज इस देश की जनता के मानस पतल पर बहुत ब केरालिसीस हो गया है नितिगत बाबातों में सरकार को लखवा लग जा है और पूरे देश ने मानो एक साथ नीनाय किया कि देश की परिस्थिति को बदलना चाहिए इतने में ही दो हजार चौदा में चुनाव आया और दो हजार चौदा के चुनाव में इस देश की महान जनता ने एक इत्यासित नीने किया महोदय तीस साल से इस देश में अस्थीरता चल रही तीस साल से इस देश की जनता ने किसी भी एक दल को बहुमत नहीं दिया था और आजाकिदी के बाद कभी भी इस देश की जनता ने किसी गैर कॉंग्रेसी दल को बहुमत नहीं दिया था इस सारी बातों को 2014 के चुनाओं में कस्मीर से कन्याकुमारी और असाम से द्वारिका कर पुरे देश की जनता ने एक मेंडेट देकर ध्वंस्त कर दिया पहली बार आजादी के बाद किसी घैर कॉंग्रेसी दल की सरकार बनी और वो भारतिय जनता पारटी की सरकार स्री नरेंद्र मोदी के नेत्रुतमे बनी सभापती महोदाई 30 साल के बाद किसी एक दल को पूर्ण बहुमत मिला कि आई पॉलिसी के आदार पर इस देश को आगे ले जाए आप इस देश के जनता के मन में जो सारे सवाल है इस देश की जो समस्या हैं इसका समाधान डूंगे और ये मैंडेट अपने आप में एक बहु बहुमत भारतिय जनता पार्टी को मिलने के बावजूद हमने एंडिये को सरकार में सम्मिलित किया और हमारी भावना को उजार करते हुए सारे एंडिये के साथी आज इस सरकार की यात्रा को आगे बढ़ाये हैं महदय जब इस सरकार की रचना हो रही थी उसका एक सेंटरल हॉल में एंडिये के सारे चुन हुए संसदों की बैठक हुई और उसमें नेता चैन की प्रक्रिया हुई मुझे गवरव है कि मैं भी वो प्रक्रिया का एक हिस्सा था सभापति महोदय जब स्री नरेंद्र मोदी जी को सदन का नेता चुना गया एंडिये संसद्य दल का नेता चुना गया उस वक्त नरेंद्र भैने के इत्यासिक भासन करें किया था उन्होंने कहा था कि सरकार जो बनने जा रही है वो सरकार गरीवों की सरकार होगी वो सरकार किसानों की सरकार होगी वो सरकार दलीग पिछड़े और आदिवासियों की सरकार होगी वो सरक सरकार महिलाओ की सरकार होगी और ये सरकार गांदी और दिन द्याल के सपन को पूरा कून करने वाली सरकार होगी और गांदी और दिन जाली के दिखाए हुए रास्ते पर चलने वाली सरकार होगी और मुझे कहते हुए आनंद है सभापती महोदे साड़े तीन साल हो गए है सा पूर्दन के सदस्यों के सामने आपके मात्झयम से तो अंतियो धाइंका सिध्धान थे विकास की पंग्ती में जो अंटीम खड़ा है उसके बरोबर कर देना को एक समान विकास की तक मिले इस प्रकार से आगे बढ़ना मन्य सभापती मोहदय साड़े तीन साल के बाद आज पीछे मूड कर देखते हैं तो आश्चरे चकीत रह जाते हैं सभापती मोहदय इस देश का संसद्य लोकतंत्र का इत्यास को अब इतना छूटा नहीं है सतर साल हो गए हमारे संसद्य लोकतंत्र को सत्तर साल में कई सरकारे आई और कई सरकारे गई सरकारे जब 25-35 साल चलती है तब 2-3 ऐसे बड़े काम होते हैं जिसको इक्तियास में दर्ज करना पड़ता है यह सरकार 3 साल चली है 15 से ज़ादा ऐसे काम है जिसको इस बेश के इत्याप ने साले लिए मन्यत सभापती महोड़य ये सरकार ने अपने अनतोधय के लख्स को पून करने के लिए अनतोधय के सिद्धान्तों को लागू करने के लिए सुरू से ही गरीबों के जीवन स्थर को उठाने के लिए बहुत सूजबूज के साथ एक साथत्य के साथ तुकडों तुकडों में नहीं कंटिनिटी के साथ उद्कास करने का तहीं किया और सबसे पहला काम किया जंधन बेंक एकांट सभापती महोदय इस देश के सतर साल के आजादी के अंदर 55 साल एक ही पार्टी का राज्या पर इसको मैं थोड़ा एक्स्टेंट करूंगा सभापती महोदय तो एक ही परिवार का सासन रहा है मुझे कहने में भी कोई जिजग नहीं है सब्तर साल की आजादी के बाद 55 साल के कॉंग्रेस के सासन के बाद साथ प्रतिसक लोगें पूरी फामिली के अंदर पूरे गर के अंदर एक भी बैंक अकॉंट नहीं दे पाए प्रधान मंत्री ने जब लाल किले की प्राचिर से गोशना की की जंदन योधना की हम सुरुआत करेंगे और हर गर में मिनिमम एक बैंक अकॉंट पहुंचाएंगे तब मेरा मन भी आसंकित था जो साथ साल में नहीं हुआ वो कैसे हो जाएगा मगर आग देखिए साब 31 करोड बैंक अकाउंट इस देश में घरीबों के खुले गए हैं हर परिवार में एक बैंक अकॉंट प्लद है सहाइधी कोई एक व्यक्ति होगा जिसका बैंक अकॉंट नहीं था और हमारी मिमान सा की जाती थी हम पर टिका टिपनिया की जाती थी बैंक अकॉंट को दे दिया पैसे कहां से आएंगे अंदर गरीब क्या रखे ऐसे तो हमने जीरो बैलेंस की व्यास्ता की थी मगर सभापती मोदे में कहना चाहता हूं कि आज जो धन्द जंदन एकाउंट खुले हैं 73 गरोड जंदन एकाउंट खुले हैं उसमें 73 थाउजन करोड रुपया नरीट की धाड़ी प्रमाई का था वो अपनी जौपणी में रखता था अपने गल्ले में रखता था कोई चोरी कर जाता था सावकार के वहाँ वो लूट जाता था आज वो पैसा सुरक्सित बैंक एकाउंट और आज उसकी संख्या घटे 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 बीस प्रतिसत से कम हो गई है सभापती मोहदय सभी घरीब अपने बैंक एकाउंट का उप्योग करने लगे मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी उपलब दी है सभापती मोहदय इस देश में जिस प्रकार से वोट बैंक की पोल दीरे दीरे लुप्त होता दिखाई परता था सबसे इतियास में जाकर देखे पाष्ट में जाकर देखे भुतकाल में जाकर देखे तो सबसे अंपीम गटना है जब लाल बादुर सास्त्री इस देश के प्रदानमंत्री थे उन्होंने पाकिस्तान के साथ युद्ध के वक सुमवार को खाना छोड़ दे और सभी लोगों ने इसका संदमान डखा था सास्त्री जी के बाद पहली बार ऐसी हिमत इस देश के अभीके प्रधानमंत्री और हमारे लेता नरिव रमोड़ी ते उन्हों ने कहा जो संपन लोग है जिन पर इस्वर की कुपा है जिनको आर्थी कुप से कोई प्रस्तन नहीं है वो लोग अपनी घैस की सबसेड़ी छोड़ दे एक गैस की सबसेड़ी सरकार गरीबों को देना चाहती है आधिवास्यों को देना चाहती है दलीतों को देना चाहती है ग्रामिन सभापती महोदय कि एक करोड़ त्रीस लाख लोगों ने प्रदान मंत्री की अपिल को सन्माल देते हुए गैस की सब्चिडी को छोड़ा है और उसके बाद क्या किया कोई और प्रदान मंत्री होता तो वित्य गाटा कम कर लेता अपने तीजोरी में उसको जमा कर लेता भारत जनता पार्टी की सरकार है अंडिय की सरकार है हमारे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस सब्सिडी जो बची और इसके अंदर खजाने का और पैसा लगाकर उज्वला योदना लेकर आए सभावती महोदय सतर साल की आजादी के बाद डेड करोड से ज्यादा ग्र गैसल फैसला लिया कि पाच साल में 5कड गरीब महिलाओं को थैसका सिलिंडर देने का हम काम और उसमें से 3,30,000,000 लोगों को गयसका जिलिंडर देने कांब समाप्त कर दिया गया है और इसी बजेट में सरकार ये पाच करोड की जगह ए लक्सान को आध करोड तक बढ़ाई के लिए आगे ज़िए सभापती मौध है यहां हमारे सदन में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको ऐसा लगता है कि कीसवी सदी में गैस का सिलिंडर विकास का पैमाना हो सकता है मैं कोई गरीब के घर में पैदा नहीं हुआ सभापती मौध है अगर गरीबी को मैंने देखा है रांग के जंगलों में जिते हुए आदिवासियों को देखा है पुरुवांचल में गरीबों को देखा है एक बुडी मा जब अपनी जोंपडी के अंदर कंडे और टेहनिया ज उसके स्वास्त को सैन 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 हाने कर से रहता है सभापती महदय करोडों माओं को दुआ मुक्त घर देकर उनके बच्चों के लिए उस घर के बुड़ों के लिए और महिला के लिए स्वयम के लिए एक स्वयम स्वच्छ घर का निर्मान करने का काम प्रदान मंत्री जी के इ महिलाओ को मिला है 30% और 13% अनुसुचित जन जाती की महिलाओ को देने का काम भारती जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकाने किया है सभापती महोदे ऐसा ही एक फैसला हुआ स्वचाले का स्वच्छता के अभियान के साथ इसको जुडा गया मगर ये स्वच्छता के अलावे भी अपने गरीब के जीवन में एक बहुत बड़ी त्रासदी है सभापती महोदे घर में स्वचाले न हो ना आज दिल्ली लुकियन में रहने वाले लोगों को इसका महतो मालूम नहीं पड़ता है काफी लोग ऐसे हैं जिनको इस तकलिब का ज्यानी ही नहीं होगा परन्तु सभापती महोदे एक घर घरिब घर की कलपना करिये एक 16 साल की बच्ची है सुबह में कुद्रती प्रक्रिया के लिए गाव के बीच में से गुजर कर खुले में सोच क्रिया के लिए बैठती है पूरे गाव की नजर उस पर गरती है वो बच्ची अपनी आखे जुका देती है दिरे दिरे करकर इसका आत्माइस्वास हरोद तिल तिल कर तूटता है वो बच्ची को अभी ताय करना है कि मुझे कलेक्टर बनना है डीएसपी बनना है डाक्टर बनना है एंजिनर बनना है देश के विकास में किस तरह से मैं अपना योगदान करूगी उसका आत्माइस्वा सभास की प्रक्रिया में हिस्सेदार आत्मीष्वास केशाथ नहीं हो सतकी कि इसके दर्द को कोई सरुकार इतने सालों तक नहीं समझे किसी ने बहुत सारे लोग योधना लेकर हैं असा पहली योदना मगर योदना का स्केल दिखे सभापती महदे 2022 में हर घर में सोचाले हम कर देंगे और साथ करोर सोचाले को समाप कर दिया जाए सभापती महदे बहुत बड़ी उपलब्दी जो आकरे देखते हैं उनको ये उपलब्दी नहीं दिखाई पड़ेगी परन्तु एक घर में सोचाले पहुंचने से स्वास्त तो सुधरता ही सुधरता है महिलाओं को सन्मान के साथ जीने का अधिकार भी पहुंटा है और इसलि को इजद घर्द का नाम देने का काम किया है महिलाओं को सन्मान के साथ जीने का काम भारती जन्ता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने स्वाचाले योधना के मध्यम से किया है सभापती महदए घरीब के लिए घर बहुत भैतोपुन कहीं व्रूक्स के नीचे प्लास्ट रहना उसका भाग्या बन गया था हर व्यक्ति को घर देने का स्वपन भी इस सरकार ने ही दिखा है और दुरूत कती से इसकी समाप्ति के हरों मागे बढ़ रहे हैं ग्रामिन विस्तारों में एक करोड़ पैंटीस लाख आवास की योजना को मनजूर कर दिया गया है और सहर सभापती महोदे बेरोजगारी इस सदन की चार दिवाले ने सब्दप्रवक बहुत बार सुना होंगे बहुत बड़े-बड़े अब विद्वान अर्थसास्तियों को भी सुना होगा मगर इसकी ये समस्या का समाधन कोई नहीं कर सकते मैं अभी सुन रहा था इस सदन के सदस्या आनन सर्माजी और बाकी सदस्या जब चर्चा कर रहे तो उन्होंने बेरोजगारी का मुद्दा बहुत तरीके से उठाए और वाजिब है समस्या है देश में बेरोजगारी कि मै महता हूं इस देश में बेरोजगारी की समस्या है मगर 55 तल आपके सासन करने के अगर शामस्या है तो मैं कहना चाहता हूं इसका समाधन किसमय नहीं ढूंगा। तो 6-7-8 साल से काम करें यह देश का चलाने का सोभग्य में 8 साल के लिए मिलाएं इतनी विक्राल समस्या कोई 8 साल में नहीं हुए 55 साल जिस पार्टी ने इस देश पर सासन किया वह समस्या उठा रहे है इसका मुझे आनंद है मगर हमने इसका समाधान भूंगा सभापती महोदए, स्किल इंडिया, बेरोजगार युवाओ को स्किल तजग्या बनाना, स्टार्ट अप, स्ट्रेंड अप और अंत में मुद्रा बैंक, मैं इस मुद्रा बैंक के लिए विशेश इस सभागरु का ध्यान दिलाना आक्रिष्ट करना चाहता हूं सभापती था, इस देश की बैंकों का राष्ट्य करन कर लिया था, और उस अब क्या उनका भासन था, कि बैंकों का राष्ट्य करन होने के बाद, बैंकों के दर्वाजे गरीब के लिए खुल गए हैं, मगर इतने सालों तक बैंकों के दर्वाजे गरीब के लिए नहीं खुले, ना पास एकाउंट था ना लॉन मिलती थी लॉन लेने जाते ही उसके पास से इंकम टेक्स नंबर मागा गया था अरे भईया उसका सवाल ही वो है कि इसके पास इंकम नहीं है इंकम टेक्स नंबर कहां से लाए उसके पास इंकम नहीं है वो तो उसका प्रस्तन है और ये लगबख साड़े चार लाग करोड लॉन दिया गया है, सभावती महोदे, इसमें ना गैरेंटी देनी है, ना गैरेंटर लाना है, सूध भी कम रखा है, अभी-अभी मैं पढ़ आथा, चिदंबरम स्वाप का ट्वीट पढ़ रहा था, कि मुद्रा बैंक के ताथ पकोड़े लगाने का किसी ने ठिला लगा दिया, इसको रोजगारी कहते हैं, हाँ मैं मानता हूँ, कि बेरोजगारी से तो अच्छा है, कि कोई युवा मद्दूरी करकर मेहनद करकर पकोड़ा लेगा, अपने परिस्रम से पसिना बाहर कर, हजारों लाकों करोडों युवा, जो स्व चोटी स्वरोजगारी ले रहे है, उसको आप भिक्सुग के साथ कम्तर करेंगे, किस प्रकार की ये मांग सिbreaker है, सभापती महोदय, पकोडा बनाना कोई सर्म की बात नहीं है, इसको भिक्सुग के साथ कम्तर करना सर्म की है, सभापती महोदें वो वेरोजगार था पकोडा बना रहा है उसकी दीसरी पीड़ी आगे आएगी देश का बड़ा उद्योग पती बनेगी कोई चाय वाले का बेटा प्रधान मंत्री बनकर इस्तलग में रहा है इनको मालूम नहीं है पकोडा बनाने वाले का उट्टा ही मात् सभापती महोदाई मैं मानता हूँ कि अपने परिश्रम से अपने पसिने से अपने जीवन का ग्यापन करने वाला हर व्यक्ति उतना ही बड़ा है जितने हम इन सदन में बैठे हुए लोग सभापती महोदाई जहां तक बिजली का सवाल है बिजली का सवाल है इस देश में 70 साल की आजादी के बाद जब हमें इस देश की जनता ने सासन दिया भारतिय जनता पार्टी और NDA के साथी दलों को सासन दिया उस वक्त इस देश के अंदर 18,000 गाव ऐसे थे जहां बिजली छोड़ दीजे बिजली का खंबा या वायर भी 18,000 विलेज और सभापती मौदे मुझे आनंद है कि ये सरकार ने साड़े तीन साल में 18,000 में से 16,000 गावों में बिजली पहुंचाने का काम समाप कर दिया है 18,000 सदी में जिते हुए वो गावों को 21 सदी में लाने का काम इस देश के प्रदानमंत्री नरहेंगर मोधी जीने की है जभावती मोदे इसके बाद बिजली गावों में तो पहुंच गई घर का क्या घर में जब तक बिजली नहीं पहुंचती उसके जीवन सतर को उपर नहीं उठाया जा सकता बिजली के साथ सिक्सा जुड़ी है बिजली के साथ स्वासा जुड़ी है ये सारी चीजotzो को गरीमे के घर में कैसे पहुचाए इसके लिए सोभाग्य योधना का विचाराया और सोभाग्य योधना के तहट 2022 तक इस देश के हर गरीम को मुप्त बिजली का connection देने का निद्धार सरकाहने किया है और 4 करेट करोड connection 16,000 करोड रुपय की कौस्ते देनी की सुरुवात हो कही है सभापती महोदे मैं मानता हूँ हर घरीब के घर में सवाचाले पहुंचाना हर घरीब के घर में घैस पहुंचाना हर गरीब के घर में रोजगारी पहुचाना, हर गरीब के घर में बिजली पहुचाना, हर गरीब के घर में स्वास्त पहुचाना, इसी के लिए तो देश को आजाद करने के लिए हमारे पुर्खों ने लड़ाई-लड़े की सबापति महोद है, लड़ाई इसी लिए हुआ है, सुरक्सायोधना के तहट जब कोई घरीब अकस्मात इसका होता है या विमार हो जाता है तो उसके लिए क्या करना है तो सरकार ने दो योधनाय लाही सरकार बहुत कम मामूली से प्रिमियम के अंदर प्रदानमंत्री सुरक्सायोधना के तहट 13 करोर से ज़्यादा घरीबों को सुरक्सा देने का काम सवाप्ट कर दिया गा है और पधानमंत्री जीवन ज्योती विमायोदना के तहद साड़े पांच करोर कुल मिला कर अठारा करोर से ज्यादा धरीबों को सुरक्सित करने का काम जन आउसदी केंदर के माध्यम से तीन हजार से ज्यादा पिएम बीजेपी केंदर से आठसो से ज्यादा दवाईया दस प्रतिसत से तीस प्रतिसत दाम पर घरीब के लिए उपलब्द करा दियें बगवान न करे कोई घरीब को दिल की बीमारी हो जाए स्टेंट रखने का समय आ जाए तो स्टेंट की कौस समत कर ही उसको सुनकर ही उसको पहले एटेक आ जाता था आज जो 4 लाक रूपय का स्टेंट था वो 40,000 रूपय में गुटने जो आर्टिफिसल गुटने बिठाने हैं उसको भी इसका भी खर्चा बहुत कम कर दिया है पर इस बजेट के अंदर सभापती मोहदे मैं बड़े ध्यान से इस सदन को देख रहा था जब बजेट वी तो मंत्री जी पेश कर रहे थे इस बजेट के अंदर प्रदान मंत्री जी एक आयुश्यमान भारत की योदना लेकर आये हैं इस देश के 40 करोड लोगों को पांच लाग फुपिय की स्वास्त का खर्चा वीमा के मात्यम से लिए देने के लिए मैं मानता हूं सभापती महोद है कि पूरी दुनिया में जितने भी लोगकंत्र है उस सब को लोगकंत्र की योजनाव को कोई खंगाल कर देख ले 50 करोड लोगों को वीमा सुरक्सा देना हेल्थ वीमा देना और पांच लाग रुपिय का देना किसी भी सरकार में इसास नही किया है हमारे प्रदानमंति नरेंद्र मोधी में किया और इसी के कारण मुझे मालूम है अभी सामने से थोड़ा आवाज आएगा इसी के कारण ये आयुश्यमान भव भारत को अब नमो हेल्ट केर के नाम से इस देश की जनता पुलाना है सबाती महोधय नुन्यतम वेतन कॉमिनिस्टो के समर्थन वाली यू पीए वन की सरकार ने भी निन्यतम वेतन में इतना इजाफा नहीं किया था जितना भारती जन्टा पार्टी कि सरकार 40% बड़ोतरी की गई है सभापती महोदय और इस प्रकार से घरीब कल्यान के लिए सरकार ने अंतियोदय के सिध्धान्तों को दिंदाल जी के सिध्धान्तों को चरिद्राक्त करने बहुत सारी सूची है मगर मैं थोड़ा ही लेकर आये हूँ सभापती महोदय क्योंकि समय बाकी लोग भी बोलेंगे मगर मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ घरीबी हटाओं के नारे से सत्ता में तो बहुत लोग आये थे गरीबी हटाने का गरीब का जीवन स्तर उठाने का काम भारती जनता पार्टी की जरेज़वली स्थमा है सभापती महोदय हमारा देश कुरूशी प्रदान देश है देश की 70% आबादी कुरूशी पर निरबर है 70% लोगों का जीवन ग्यापन कुरूशी के और कुरूशी पर आधारिक उद्योगों में होता है और कुरूशी को बढ़ावा देने के लिए इस देश की सरकार ने भारती जनता पार्टी की सरकार ने साड़े तीन साल साड़े तीन साल तक सात्यत्य पूर्ण तरीके से सभी अंग उपांगों को समाविष्ट करते हुए कुरूशी में किसान की आई दोगुनी करने की दिसा में एक बहुत मदबूत कदम उठाए महोदय पदानमंत्री इरिगेशन योदना एक अपने आप में विशिष्ट प्रकार की योदना है जिसके तहट लगबग लगबग 30 लाख हेक्टर भूमी को माइक्रो इरिगेशन से माइक्रो इरिगेशन इसमें बिचाया गया है इसके माद्दम से पानी की तो बचत होगी ही और उपज में भी बढ़ोत्री होगी सरवाटी माओदय 280 नहीं परियोदना जिसके पीछे 1.88 लाख हेक्टर भूमी को सिंचाई से युक्त कर दिया जाएगा ये बहुत बड़ी परियोदना प्रधानमंती इरिगेशन योदना के तहट सुरू हुए जिसे किसानों की किस्मत वज़ने वाली है तीस नदियों को जोडने के कारेक्रम अटल जी की सरकार जाने के बाद नदियों को जोडने के कारेक्रम को छोड़ दिया भारतिय जनता पार्टी की सरकार नरेंद्र मोधी सरकार NDA की सरकार आने के बाद इन नदियों को जोडने का कारेक्रम फिर से एक बार सुरू किया गय सभापति में तीन योदनाय सुरू हो चुकी है और 30 योदनाय आने वाले दो साल के अंदर हमांत रहने से इलिकेट लैंड के अंदर बहुत बड़ी बढोत्रि होने वाली है परदानमंत्रि सभापति महोदईinger जब कुदृति आपदा आती है तब किसान के साथ कोई नहीं होता है उपर भगवान होता है धरती माता होती है सालों से इसके राहत के नॉम्स को बदला नहीं गया था भारतिय जनता पार्टी की NDA की सरकार बनने के बाद पहले ही साल में राहत के लिए जो नॉम बने थे उसको मदद करने के लिए उसमें जो एमाउंट है उसको डेड़ गुना किया गया और क्षेत्रफल के अंदर चार गुना बढ़ोत्री कर गई दोनों तरीके से उसको राहत देने के लिए बहुत बड़ा प्रयास किया गया है वैज्ञानिक एसेस्समेंट की भी एक नई पद्दती लाए है जि अभी जो प्रदानमंत्री फसल विमा योधना आई है इससे भी अच्छी योधना लाने का सोभा कि हमारी सरकार को साहध हो सके 2019 के बाद फिर से मिले मगर मैं इतना निश्चित कह सकता हूं कि ये प्रदानमंत्री फसल योधना अपने आप में एक संपूर्ण प्रदानमंत् आती है तो किसान को अपना हसल विमा मिल पाई इस प्रकार की विहस्ता इसके अंदर करी है और हर गाव का अलग सर्वे किया जाना पहले ब्लॉक्स के सर्वे होते थे ब्लॉक के सर्वे की जगे हर गाव का सर्वे करने का निर्ने किया गया है सभापती महोदे और मुझे कहत हुए अनंध है कि पहले एकाज करोड के आसपास किसान इसका फाइदा उठाते थे 2016 में पांच करोड सतर लाग किसानों में इसका फाइदा उठाया है और 13,000 करोड से ज्यादा भुक्तान किया गया है सभावती महोदय किसान जो उत्पादन करता है उसको अगर अच्छे दाम नहीं मिलते हैं तो किसान के हिस्से में कुछ नहीं आता और दिरे दिरे इस देश की सभी मंडियों को इन मंडि में तबदिल करने के लिए सरकार ने एक योजना बनाई है अभी काम थोड़ा दिरे चल रहा है मगर दिसा सही है 455 मंडियों को इन मंडि में कनवर्ट कर दिया सभापती महद यूरिया जब से मैं सारवजनिक जीवन में हूँ यूरिया की किलत को हमने देखा है गुजरात में तो यूरिया के कारखाने अभी भी चल रहे हैं फिर भी गुजरात में किलत होती थी जो उत्तर के राज्य है वहाँ पर तो यूरिया के लिए लाठी भाजने क का समय आता है चाहिए रभी हो या खरी किसान को आंदोनन करे बगए युरिया नहीं मिलता था उर्डिया का उत्तादन तो कम था ही परन्तु युरिया की काला बजारी भी बहुत बड़ी मात्रा में चल रही तो सभापती महधा एक ही नेने की आ गया नीम कोटेड युरिया का कारण युरिया का इंडस्ट्री में उप्योग समाप्त हो गया है कर ही नहीं सकते आप इनीम कोटेड युरिया के कारण इंडस्ट्री में जाने वाला युरिया बाजार में आ गया इसके कारण आज सब किसानों को युरिया मिलता है युरिया का उसका खपत भी कम हो गया है और उसकी पेस्टिसाइड का खर्च भी कम होगा है इसके साथ गुरकपूर, सिंद्री, बरोनी, तालचेर और राम गुंडम ये सार एक आरखाने एक भी ऐसा मत समझेगा मैं सभी सभासदों का आपके माध्यम से करें ये हमने नए नहीं बनाए अलग-अलग सरकारों में बंद पड़ गए थे जिसको चालू करने की सूध नहीं ली गई थी ये 6 के 6 कारखाने भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने फिल से और ये 6 कारखाने शुरू होने के बाद मुझे भरोसा है कि यूरिया इस देश में इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं रहेगी क्योंकि निम कोटेड यूरिया के कारण इसकी खपत कम हुई है और ये 6 खार का उटपादन आने के बाद ऐसा जरूने पड़े डेरी के लिए भी 11,000 करोड की योदना रखी गई है जैविक खेती के लिए भी एक अच्छा इनिसिटी लिए गया है लगबग साड़े बाइस लाख हेक्टर भूमी को जैविक खेती के नीचे लाने का काम कल दिया गया है स्वाइल हेल्थ कार सभापती मोदे इस पर मैं विस्तार से बात इसलिए कि करना चाहता हूँ कि नहीं चीज़ है इस सदन के बाध्यम से देश के किसानों तक जानी चाहिए देश का किसान जो अपने खेत में अपने खलियान के अंदर रहता है हरदम पसिना बहाता है उसको मालूम नहीं इसकी मिट्टी में क्या चीज़ पड़िये प्लस क्या है माइनस क्या है अंदर कौन सा क्रॉप होगा वो मालूम नहीं कितना पानी चाहिए वो मालूम नहीं कौन सा खाट कितना चाहिए वो भी मालूम नहीं ये सारा लेबोरिटरी के अंदर पड़ा हुआ होता था सभावती महोदे गुजरात में प्रयोक किया गया सोईल हेल्थ काट का और हर किसान को अपनी भूमी का हेल्थ काट दिया गया हेल्थ काट के अंदर उसकी मिट्टी किस प्रकार सी है कौन से क्रॉप अच्छे हो सकते है कितना पानी चाहिए कौन सा खाट चाहिए ये सारी चीज़े इसके अंदर लिखी हुई होती है और 14 भासाओं में लिखी हुई होती है स्थानी अबासाओं में लिखी होती है लगबग साड़े तीन करोर से ज़्यादा किसानों को सोईल हाल कर देने का काम इस तीन साल के अंदर समाप कर दिया गया है चार सो साग फुल फ्लेज प्रयोक सालाय बना दी गई है और चार हजार मिनी लेब बनाने का काम भी एक तरीके से सुरू होगा है मने सभापती महोदे और सबसे अंतिम बात में किसानों के बारे में एक कहना चाहता हूँ कि आजादी के सतर साल के अंदर एक पोलिटिकल नारा तो होता था किसान को अपनी लागत से डेड़ गुना समर्थन मुल्य देना और सबको लगता था है पोलिटिकल नारा है एक पार्टी होती थी तो इसके खिलाब दूसरी पार्टी उप्योग करती थी दूसरी पार्टी आती थी तो पहली पार्टी उप्योग करती थी अब हमने व्योस्ता करी इसका उप्योग कोई नहीं करश पाहेगा क्योंकि प्रधान मंत्री प्रेंद्र मोदी जी ने हर फसल के लिए रवी हो या खरीफ हो उसकी लागत से डेड़ गुना समर्टन गुद्धान में लाए, मैं मालता हूँ, आजाग हिंदूस्तान में बहुत बड़ा क्रांतिकारी कदम है, सभापती महोदै, इसी के कारण किसा कि आए, दुगनी करने का जो लक्स रखा गया है, उसमें वाइड कांटी, ब्ल्यू कांटी, नई ग्रीन कांटी, माइक्रो इरिगेशन ने सारी चीजों को समाहित करते हुए, ये कदम भी खिसानों की आए, दुगनी करने के लिए दिसाने गाएगा, सभापती महोदै, ये वाट बैंक जनरेट करने के लिए, लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले लेने वारी सरकार देखी है, ये सरकार ऐसी है, जो लोगों के लिए अच्छे हो ऐसे फैसले लेती है, लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले है, सभापती महोदै, वित्तिय डिसिप्लिंग के कार सारे पेराबीटर्स इंपरूव हुए हैं मैं इस पर ज्यादा बोलना नहीं चाहता हमारे साथी बोरेंगे अग्रिकल्चरल ग्रोथ रेट जो माइनस पॉइंट टू परसन था वो चार पॉइंट एक पर जाकर ठहरा है मुद्रास्पिती 9.5 से 1.5 तक पहुंची है इंट्रेस रेट आठ प्रतिसद से 6 प्रतिसद पला है चालू खाता गाटा राजकोशिय गाठा यह सब अपने पेरामिटर्स को छूते हैं और एफडिया इंफ्लो भी बढ़ा है फोरेक्स रिजव अब तक का रेकोर्ड फोरेक्स रिजव चारसो साथ बिलियन डॉलर आज भ और इसके कारण बहुत सारे रिफॉर्म्स भी किये गए हैं और रिफॉर्म्स के कारण बहुत सारे आंतराष्ट्रिय माप डंडो में सरकार ने अपने अंक की चलांग लगाई हैं चाहे वो इस अप डूइंग बिद्नेस की रैंकिंग हो ग्याटिंग इलेक्टिक सिटी की हो, Globalization Index हो, Global Competitiveness Index हो, बहुत सारे चीजों में हमने रैंक को आगे बढ़ा है, मैं इतना ही कहना चाहता हूं सभापती महोदय कि सबसे एक स्तूत्य काम अगर किया गया है तो इस देश की मौसमों के हिसाब से बजेट को लाने का फैसला पहले हम बजेट को लाते थे 28 फरवरी को पास होते होते अप्रील आ जाता था और बाद में मौन्सून आ जाता था इस भारतिये जनता पाटी एंडिये की सरकाने इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक फैसला दिया कि सब एक फरवरी को इस देश का बजेट आ जाएगा इसके कारण बजेट के इंप्लिमेंटेंसें के लिए बहुत अच्छी सहूलियत हुई है रेलवे बजेट को भी हमने परफॉर्म कर दिया है सभापती महोदय एक बहुत बड़ा सुधार एक बहुत बड़ा सुधार यह सरकार ने किया है जिसका नाम है जी एस्टी जी एस्टी यह अपने आप में एक बहुत बड़ा सुधार है दुनिया में सबसे बड़ा विक्री और सिवा करका अगर कोई सुधार हुआ है तो हिंदुस्थान का GST है कोकि हमारे 68 का जो आपार है उसमें कोई कलपना ही नहीं कर सकता है इतने सारे राज्य, इतने सारे दल इसमें जीयेश्टी कभी इंप्लिमेंट हो पाएगा, इसकी किसी को कलपना ने थी आज नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुत में ये देश ने एक देश एक कर का स्वपन साकार कर लिया है पूरे देश में एक समान कर की व्यवस्ता दो मन्य सभापती मोहदय इस पर बहुत सारी रागनीती सदन के बाहर हुए मुझे लगता है मुझे इसका इसके बारे जिम में जो सक्त्य हकिकत है वो कहनी चाहिए सबसे पहले तो कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी की सरकारों ने को जर्सक्राबिने बात सक्ते हैं मैं बताता हूं सुन लिजे ना मैं बताता हूं और सुनियें ना आनंग जी अप सुनियें सभापती मोहदय भारतिये जनता पार्टी ने कभी GST का विरोध नहीं किया था भारतिय जनता पार्टी ने GST के तरीकों का विरोध और सरकारों को क्यों बरोसा नहीं था क्योंकि यूपीए सरकार ये कर्सुदार लेकर आई थी सीएश्टी को चार परसंट से घटा कर दो परसंट कर लिया था आपको याद होगा कि चार परसंट से घटा कर दो परसंट हुआ था जो घाटा था राज्यों को आप लोगों को चुकाना था UPS सरकार ने चुकाना था मगर साब वादा खिलापी हुई राज्यों को घाटा चुकाया नहीं गया सहे 30,000 करोड रूपया NDA सरकार नहीं चुकाने का काम यूँ भरोसा नहीं था राज्यों को फेडरल स्ट्रक्चर की भावना को किसने नस्ट किया जब एक वचन दिया जाता है वचन की पालना नहीं होती है तो कोई बरोसा नहीं करेगा पर सब राज्यों चिंती थे सब राज्ये JST से नहीं डरते थे JST के कारन राज्यों पर जो बहुत आने वाला है इससे डरते थे सब कहते थे कि implementation के वक्त अगर आए कम हुई तो हम राज्य कैसे चलाएंगे राज्य की जनकल लेंड की योदनाओं को कैसे आगे बढ़ाएंगे और राज्य की जनकल लेंड की योदनाओं को आगे बढ़ाने के लिए उनके मन में एक सवाल था जिसका समाधान हमारे प्रदान मंत्री और वि सभापती महोदाई बाद में बाद में बाद में जब आपको वोकर में देखा बैट में प्रेस्टि यह 14% परसंट रेवन्यू ग्रोथ का जो हमने वादा किया वो सिर्फ साब्दीक वादा नहीं था CST की तरह साब्दीक वादा नहीं है constitutional guarantee हर राज्य को दी गई है कि अगर आपकी आय कम होती है तो भारत सरकार उसका भुक्तान करेगी और 22 राज्यों को आज वो नुकसान का भुक्तान भारत सरकार कर रहे हैं इसलिए भरोसा बना है सभापती महुदे विरोध इसलिए था कि भरोसा नहीं था हमने भरोसा पैदा करें ऐसा काम किया ऐसा रास्ता डूंगा तब जाकर GST पास हुआ है सभापती महुदे जीएश्टी को इतने विक्राल तरीके से लोगों के सामने रखा जा रहा है जैसे बहुत बड़ी दिक्कते आने वाली है देश का व्यापार बंद हो जाएगा छोटे और मदले व्यापारियों की दुकाने बंद हो जाएगी लगूद्योग बंद हो महुदे पहले इस तेश की स्थिति क्या थी 17 प्रकार के अलगे अलग टेक्स थे एकसाई से लेके और तक और 17 टेक्स से 23 प्रकार के सेस लगते थे 17 टेक्स और 23 उसको समाप करकर एक टेक्स बनाया गया सभापती महुदे व्यापारी की दिक्कत कभी बढ़ नहीं सकती कम हो एक ही इस्पेक्टर से डिल करना है और जो जिन सदस्यों को संसाय है कि जी एस्टी के माध्यम से दिक्कते बढ़ेगी सभापती महुदे मेरा आपके माध्यम से उनको अनुरोध है कि आप एक बार चुंगी की जब रेड हो जाती है वो व्यापारी को जाकर मिली अगरवाल जी तो यहां बैठे हैं उनको मालूम है चुंगी की जब रेड होती है तब क्या होता है सेल्टेक्स के नाके पर जो एक एक दिन की लंबीड ट्रांस्पोर्ट की लाइने लग जाती थी ट्रक्स की उस वक्स थिती क्या होती थी ट्रक का उपयोग उतना उसका कुतना कम हो ज सरुवाती दिक्कते आई हैं और अभी भी साइट थोड़ी बाकी होगी सरुवाती दिक्कते आती है जब 23 तेइस सैस और 17 टेक्स को आप मर्च कर लेते हो एक टेक्स बनाते हो तो सुरुवाती दिक्कते सभाधपती मोहदय आती हैं मगरे सरकार समवेदन सिल सरकार हैं जी एश्टी के आने के बाद तीन महेने के बाद एक सरकार ने बहुत बड़ा समवात का अभियान चला है सारे संससब्य, सारे अधिकारी, सारे मंत्री, चंबर ओपॉमर्स में गए, छोटे व्यापारियों के पास गए, लगूत द्योगवालों के पास गए और उसको सुनने की प्रक्रिया की, सभाधपती मोहदय उसके अंदर से बहुत सारी चीजे आए कि दिक्कते क्या है, वो दिक्कतों को एक एक के करकर रिजॉल करने का सुरू किया और 23 मिटिंगों में 30 से ज़्यादा प्रोसीजरल चेंज करने का काम, यह भारतिय जनता पार्टी की सब्काने जुए उसके अंदर किया और यह जो सारी मिटिंगे हुई, उसमें रेट के ल काम एक 23 मिटिंगों में कम कर दिया, 400 सो सिजों के लाँ, 1100 में से और 1500 सो सीजों को टैक्स फ्री कर दिया लगवक 1100 में से साड़े 500 सो सीजों पर टैक्स कम करने का काम, जी एस टी आने के बाद यह भारतिय जनता पार्टी की सरकाने किया है, तीस प्रोसीजरल चेंजीस किय अब सभापती महोदय जैसे वनने से होता है आम सभावों में कि जीएश्टी यह सिर्फ भरती जनता पार्टी का बेबी है जीएश्टी काउंसिल बनी है इसमें हर देश का मुख्यमंट्री आता है हर देश का वीतमंट्री आता है हर राज्य का मुख्यमंट्री आता है हर राज्य का वीतमंट्री आता है और जीएश्टी काउंसिल में अपनी अपनी राय रखता है सभापती महोदय मैं कहना चाहता हूं कि 25-25 मिटिंगे हुई है एक भी एक भी प्रस्ताव पर मत्दान नहीं हुआ है सारे के सारे प्रस्ताव इने निमस है अगर आप विरोध करते हो विपक्स के मित्र अगर विरोध करते हैं तो आपका भी एक मत यहां है और मैं विशेश कर कॉंग्रेस के मित्रों को कहना चारूंगा कि 23 मिटिंगों में अलग-अलग 91 मंत्री कॉंग्रेस सासीत राज्यों के आए हैं और सहमती दिये आपकी सहमती से हुआ है जियेश्ट्री काउंसिल में एक बासा सदन में दूसरी बासा और आमसभा में तीसरी बासा एक किस प्रकार की राग निती हैं जिस प्रकार से देश को मागे बढ़ा हैं हम क्या प्रकासित करें जियेश्ट्री काउंसिल की मिटिंग्स मिनिट्स को सभापती महोद है सभापती महोद है क्या हम इसकी मिनीट्सों को सारवजनिक करें क्या कि इसमें फला पार्टी की भी सहमती है फला पार्टी की सहमती है कोई पार्टी बाकी नहीं है सबकी सर्माती है, क्योंकि सरवानूमक से फैसला हुआ है, और सभापती महोदे सब दो क्या उपियोग होते हैं, गबबर सिंह tax कौन है गबबर सिंह एक मसूर हिनली फिल्म थी, सोले, उसमें एक ड़केट था, पत्रे का नम गब貜 सिंग ये डखेत ही हो रही क्या कानून से बना हुआ टेइक्स वसूल करना डखेत ही है कितनी समझ या जो इसको गबज सिंग टेक्स करते और गबज सिंग टेक्स जाता कहा है ये जीएश्ट्री जाता कहा है सभापति महोदय वन रेंक वन पेंशन देने के लिए वो जवान के बेंक अकाउंट में जाता है सभापति महोदय गरीब महिला को उजोला योदना देने के लिए जाता है गरीब को घर देने के लिए जाता है सभापति महोदय सवबाग ये योधना के तहर उसको बिजली देने में जाता है लोगों को कर देने के लिए ना उक्साना ये अच्छी रातनिती की निशानी है किस निशा में हम देश को ले जाना चाहते हैं हम सबने सोचना पड़ेगा क्यों कोई एक दल की बात नहीं है कि आज हम है कल आप भी आ सकते हो हाँ हाँ आ सकते हो हमारी मानसिक्ता ऐसी नहीं है सभापती महोदय हमारी मानसिक्ता ऐसी नहीं है कि यावच्चंद्र दिवा करो हमारा इशासन रहेगा ये लोग तंत्रे जंता किसी को भी बिठा सकती है पचपन साल आप भी बेठे हो देश इस तरह से नहीं चलता है जी देश कुछ मुद्दों में दलगत रातनीती से उपर उठकर चलाना पड़ता है सभापती महोदाई मैं आपके माध्यम से सारे लोगों को अपिल करना चाहत हूं जी एसटी ये देश का भविश्य सुधारने वाला एक अच्छा रिफॉर्म से इसको सब ने सयोग करिए जंता का मन बनाने के लिए सरकार का सयोग करना चाहिए ऐसी मैं अपिल बात्र कर सकता हूं अध्यक्षी बाकितों राजनिती करने के लिए बहुत सारे इक्षेत गुना, नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन में दू गुना, नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन के ओडर देने में साड़े चार गुना, डूलर रोड कंस्ट्रक्शन में दो गुना, फंड के मामले में तीन गुना, विलेज कनेक्टिविटी के मामले में 2014 में 56 प्रतिसत गाउं को गाउं से जोने का काम समाप्त कर दिया गया है और 5,29,245 किलो मिटर ग्रामीन सड़के बनाने का काम अन्य सभापती महोदे समाप्त हो गया है रेल्वे में भी नई रेल्वे लाइन के कंस्ट्रक्शन में 307 किलो मिटर 13 14 में थी 16 17 में 953 किलो मिटर है ब्रोड गेज कंवर्जन में 750 किलो मिटर थी इसको 1000 किलो मिटर तक पहुचा गया है डबल ट्रेकिंग रेल्वे लाइन में 500 किलो मिटर से बढ़ा कर 882 किलो मिटर रेल्वे आउटले को बढ़ा कर धाई गुना कर दिया गया है अब एक लाक तीस हजार करोड रेल के लिए आबंटित किये गए 16 17 में ग्रोस रेवेन्यू में भी 19 बिलियन डॉलर से बढ़ा कर 25 बिलियन डॉलर तक पहुचाने का कांकिया होर एड़पोर्टों की संख्या को हम दो बारा चुनाओं में जाने से पहले पाँच गुना करने का लिए अगसरता है बैंकिंग की जो बात मैं कह चुका हूँ इसलिए आगे चहना नहीं चालता पावर सेक्टर के अंदर भी सभापती महोदे बहुत सारा काम हुआ है इंस्टॉल कैपेसिटी गिगावाट में पहले 243 गिगावाट थी अब 333 है ट्रांस्पीशन कैपेसिटी जो 2,91,000 थी उसको बढ़ा कर 3,81,90,000 किलोमीटर तीन साल में बढ़ाएगा है पीक पावर डेफिसेट में 9 परसंट थी उसको 1.6 परसंट तक सिमित कर दिया गया है पतलब पावर सरक्रास टेट बनने की दिशा में हम जा रहे हैं इंस्टॉल विंड कैपेसिटी 21 गिगावर्ट की जगे 31 गिगावर्ट हो गई है सोलार टैरिफ बारा रूपिय यूनिट खरीदा जाता था अब धाही रूपिय यूनिट सोलार थावर खरीदा जाता है इंस्ट्रॉल सोरा केपेसिटी 2.6 गिगावर्ट थी इसकी जगे 12 गिगावर्ट कर दी गई है अनि इलेक्ट्रिक विलेज की संक्या अठार जार पान्सो बैयालिस थी अब सिर्फ उन्नी सो अर्टालीस गाउं वीजली के बगर के रह गए है कॉल प्रोडक्शन को चार्सो 62 मिलियन मेट्रिक्टन था आज 554 हुआ है बहुत सारी और भी चीज़े है मगर बेरे पास थोड़ा समय का अभाव है सभापती महदे ने बाकी के लोग बोलेंगे आज चिंटा मत करें सभापती महदे सबसे देश की सुरक्सा किसी भी देश के लिए बहुत महत्वपुन हो देश की सुरक्सा तब तक ठीक से नहीं हो सकती जब तक उसका जवान फोजी अपने आपको सुरक्सित समझे और घर्वानुवित करता हुए समझे इस देश के जवान 40 साल से अगर किसी ने किया तो चुनाव के वक्त पर सो करोड का एक ठोखनी बजेटरी प्रोईजन करकर जवानों को ज्यासा देने का काम किया मन्ने सभापती महोदय, NDA की सरकाराई, भाजपा सरकाराई, लरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री बने, हमारा चुनावी वादा था, एक ही साल में हमने वन डेंक वन केंपेंजन के दिने को भरकर देश के जवानों को हर देशाल आठ हजार करो रुप्या देने का काम क्या है इससे उनका होसला बड़ा है, सभापती महोदय, 44 डिग्री टेंपरेचर में, कच्छो और राजस्तान के रिजिस्तान में काम करता हो, या माइनस 44 डिग्री पे पहाड़ियों की चोटियों पर काम करता हो, उसके परिवार की चिंता करना, ये सरकार अपना फर्ज समत्ती है और वन रेंक, वन पेंशन, मैं मानता हूँ, उनके लिए बहुत बड़ी राहत है, जिसको हमने समाप्त कर दिया है, मानने सभापती महोदय, इस देश में, जब से, ओपरेशन टोपा, समध स्याता समाप, समाप, मुझे लगता था, इतना तो आप समध लेंगे, सभापती म होदय, इस देश में, कई बार, आतंकवादी हमले हुए, आतंकवादी हमले देश की सिमाओं की सुरक्सा करने वाले, जवानों के थानों पर भी हुए, इनके कैम पर भी हुए, और बहुत सारे जवान हताहत हुए, मगर इतने सारे समय के अंदर, किसी ने भी इसको जवाब देने का उचित नहीं समझा था एक तिन सवेरे उर्वी में तड़के सुबह तीन बजे पाक प्रेरित आतंकवादियों ने हमला किया 12 जवानों को जिन्दा जला दिया गया कायर्था पूर्ण हमला था उनको लड़ने का मौका भी नहीं दिया ना दिया गया जिन्दा जवान जल गये सोते सोते जल गये पूरे देश बर में घुसा था आक्रोस था हतासा से कि अब क्या होगा ज्यादा से ज्यादा क्या होगा पहले क्या हुआ था तो प्रधान मंत्री जी का एक स्टेटमेंट आएगा सब दूख व्यक्त करेंगे आक्रोस व्यक्त करें एक भी स्ट्रेटमेंट नहीं आया, दस दिन के अंदर अपनी ध्रड रादनीतिक इच्छा सक्ती का परिचाय देते हुए सर्जीकल स्ट्राइक का फैसला किया और अपने वीर जवान पाक अप्क्युपई कस्वीर की सिमा के अंदर जाकर आतानकवादियों से जवानों का बडला लेकर सुखरूप वापीस आ गए और जीस क्षण ये जवान वापीस आ है वो क्षण देश के इतियास में, देश की सुरक साथ इतियास में इतियासी सुरक्सा ठीक से कर सकता है, at any cost, और मैं मानता हूँ कि इसने दुनिया में भारत को देखने का नजरिया बडला है, सुरक्सा देश की कितनी एहम हो सकती है, इसका परिचाय देश के प्रधानमंती नरेंद्र मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक के माध्यम से दिया है, और ब हमने दुटाल का एक ब्लूप्रिंट बना कर तीनो सेनाओ के मोडनाइजेशन को आगे बड़ा है, और तीनो सेनाओ के अत्या नोधी, हत्यादूनिक हत्यारों से लैस करने का काम किया है, उसकी संचार व्योस्ता को भी चुस्त, दुरूस्त करने का काम किया है, सभापती मह हो दए, यह पोर्लिस मोडनाइजेशन बीजेपी के साथ जुडा हुआ सब्द है, इसलिए बीजेपी के साथ जुडा हुआ सब्द है, पहले NDA की सरकार आई थी, तो मोडनाइजेशन शुरू हुआ था, बाद में NDA की सरकार गई, UPA की सरकार आई, मोडनाइजेशन बंद है सभापति मौदय काश्मीर समस्या है हमारे देश के लिए बहुत महतुपून मसला है कश्मीर जब हमने वहाँ कि साशन समाला नई सरकार बनी कडाई शुरू ही पत्रा हुआ सब लोगों ने कि देश भर में एक चर्चा चली कि सरकार की काश्मीर नीती कैसी है सफल है या विफल है किस दिसा में जा रहे है काश्मीर हाथ से तो नहीं चला जाएगी इस प्रकार की चर्चा है चलनी लगी थी मगर आज मैं कह सकता हूं कि काश्मीर विगत 35 साल में सबसे ज्यादा सुरक् तो आपने दिन काट रहे हैं मानिय सभापती महदय यह हमने कास्मीर समस्या को बहुत अच्छे तरीके से हेंडल किया है यह सरकार ने सामाजिक बढ़लाव के लिए भी बहुत सारे काम किये हैं सबसे पहला काम काका साब कालेलकर कमिशन के वक्त से इस देश का पिछड़ा वर्ग इस घड़ी की प्रशिक्सा में था कि पिछड़ा वर्ग आयोग को समवेधानिक माननेता मिले पिछड़ा वर्ग को समवेधानिक माननेता मिले भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार एंडिये सरकार ने फैसला लिया और पीछड़ा वर्ग आयो को संवधानिक मानिता देने का दिल हम लेकर इस देश के करोड़ों पीछड़ा वर्ग के लोगों को जो आसा अपेकसा था उसको पूरा करने के लिए बिल लेकर आये हमने संसद में तो लोकसभा में तो प्रारिज करा दिया मगर अभी तक के अभी तक सब्द बहुत महत्तोपनय अभी तक हमारा यह ब्भूमत नहीं वह वह ल नेकर आये थे हम तो हम तो लेकर आये ते और यह बात रैकोर्ड पर रहे है यह बात रैकोर्ड पर रहे कि सपा समर्धन करेगी सभापती महद्य हम तो राजेशबा में लेकर आए थे मंगरेस पार्टी और कुद्दलों ने इसका विरोध करकर मैं सभापती महोदा है मैं ये सदन में मैं सदन में विरोध सब्द का प्रवग इसलिए किया है सभापती महोदे सदन में मैंने विरोध सब्द का इसलिए प्रवग किया है कि विरोध का करीका बदलने से विरोध बंद नहीं हो जागा आपने विरोध का तलिका अलग चुना है और ये मत मानिये कि जनता ए इस समत्य ने इस सब कुछ जानती है जब चुनाओं में जायेंगे पीछड़ा वर्ग को कंगरेस ने जवाब देना पड़ेगा कि इनके सन्मान की इस बात को क्यू रोका पुरा देश नेक रहा है सभापती महोदय इस बिल को रोका है मैं तो आज भी आज भी सारी पार्टियों को अपिल करना चाहता हूं भारतिय जंता पार्टी के संसरे जाते कि बिल में कोई रादनिती नहीं है पिछरे वर्ट को सन्मान दिलाने की बात है आईए सब साथ मिलकर दोनों सब्नों में इसको सभापती महोदय इतने सालों से अजादी से अब तक इस देश की मुसलिम महिलाओं को नियाय नहीं मिलता हूं क्रिपल तलाग का कानून उसको कई बार है अब खुनिये न थुड़ा कई बार देश्की अलग-अलग अदालत Monsieur débार देश की अलग-अदालतों में क्या देश्की अलग-अदालतों में चैलेंज किया गया मुस्लिम महिला हैं, माता हैं बहने, कई बार इस देश की अदालोतों के पास अपने अधिकारों की रक्सा के लिए गी ऐसा नहीं है कि पहली बार अदालत ने फैसला दिया है साब आनू के केस में भी फैसला दिया था तब कानून बना कर उसको रोकने का काम कॉंग्रेस पार्टी रखे ऐसा नहीं है कि इस बार भी आपने विरोध नहीं किया है, भी आप खड़े होकर कहोगे विरोध का तरीका अलग है, वगर है विरोध ही, जब देश की सरकार, इस देश के प्रदानमंत्री मुसलिम महिलाओं को अधिकार देने के लिए, उनको समान्ता का अधिकार देने के लिए, उनकी सामाजिक सुरक्सा देने के लिए, जब त्रिपल तलाक का बिल लेकर आए, राज्य सभा में इसको रोक तिया गया है प्रवान उमत्स करते हैं हमें क्या पत्ति है हम तो लेकर ही आये थे महिला आरक्षन आप भी नहीं लापाए थे हम प्रारित नहीं कर पाये लोग सबाया है प्रारित नहीं कर दो तरीका नहीं है पुनिया जी प्रीस अब इतना अनुब्व है यह वरिष्ट थाएं क्यों आपने बोरा बस हो गया इंदे पांचों कर अपने अपने बोरे वो पदति इसमें क्या है शबाफ़ती महुदाए इस देश के दिव्यांगों को अजदी से अपतक अपाहीच सब्दके अपमान जनक सब्दकोजना पड़ेगे एक बड़ोत्रिकी है चाहे ट्रांस्पोर्टेशन हो चाहे एरपोर्ट हो हर जगे पर विव्यांग को अपमानित न होना पड़े इस प्रकार की सुचना है सरकार की वर्जे प्रारित की गई है सभापती मोहदे सगर्बा मैलाएं सभापती मोहदे सबर्गा सगर्बा मैलाएं जब भी सगर्बा होती थी अगर वो काम करते हैं तो उनके मन में चिंता होती थी कि उनका बच्चा पैदा होने के बाद छे मईने जो बहुत महतोपुन होते हैं बच्चे की देखभाल कौन करेगा किसी की आर्थिक सिती अच्छी हो नहो खुद के स्वास्त की चिंता करना बच्चे के स्वास्त की चिंता करना इस पर किसी का ध्यान नहीं गया था भारती जन्ता पाइटी की सरकार एंडिय की सरकार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने सगर्भा मैलाओं को बच्चे के जन्म के बाद 26 वीक तक की छुप्टी देकर जच्चा बच्चा दोनों का समाल लेने के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है मैं मानता हूं यह सरकार क के समवेदिन सिर्च चहरे को हमके हमारे सामने आपके हैं सभापती महोदय बहुत सारे इनिसिटीव सरकार की वर से लिए गए हैं स्वच्चता कोई सरकार बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो सरकारी सिर्फ सरकार नहीं कर सकती हैं जन्ता को साथ में लेके करने पड़े हैं जन पीद करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार के प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी जीने का है किया है मैं मानता हूं कि पिडियों तक इस स्वच्छक्ता का संस्कार देश को स्वच्छरगे का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अच्छे परिणाम देखने को मिल रहे जं योग दिन पूरे विश्व के अंदर मनाने का प्रस्ताव हमारा यूएन ने मान लिया आज हमारी संस्क्रूतिक दरोहर योग पूरे विश्व के स्वास्ता काल्यान के लिए काम करी है डीबीटी डीबीटी की चर्चाय होती थी किसी में सहास नहीं था सभापती महोदय इस देश में एक बहुत बड़ा स्कैम चलता था जिसकी कभी ना दो में से एक भी सदन ने कभी नौट किया ना देश के मिडिया ने भी कभी नौट किया डीबीटी के माध्यम से सारे फाइदे डायरेक बेंक एकाउंट में पहुँचा कर जब सरकार ने उसको जहाता तो हर साल सरकार के 57,000 करोड रुपीज कहा जाता था पैसा मैंने कहता कोई एक व्यक्ति खा जाता था अगर व्यास्ता के चिद्रों के कारण लोगों के घाड़ी पसिने की कमाई का पैसा ऐसे लोग ले जाते थे जिनका अधिकार नहीं था यह 57,000 करोड रुप्या डायरेक बेनिफिट ट्रांसपर स्कीन के कारण बचा है मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी उपलब्दी है के लिए अपने आप में बहुत बड़ा कान करेगी अभी अभी खेलो इंडिया का जो इनिसेटिव है जो इस प्रक्रिया को ध्यान से देख रहा है और जो खेलो के साथ जुड़ा हुआ है उसको मालूम होगा कि आने वाले दिनों में बहुत सारे रज़त पदप और सुवन पदप मुझे खेलो इंडिया के अंदर दिखाई पड़ते हैं देश के बच्चों के खेलने की आदक चली गई थी सभापती महोदय हम सभापती महोदय एक खेलो इंडिया ने इसको बहुत आगे बढ़ाया है एक सो पंद्रा नए एक सो पंद्रा पिछड़े जिलो को आग यह मानिया सभापती महोदय मैं मानते हूं बहुत बड़ा इनिसेटिव है सभापती महोदय काफी सारी ऐसी चीज़े हुए जिससे देश का गवराव बढ़ा है पैरिस समझोते में मैं जल्दी से ही समाप करूँगा आप चिंता मत करिए पैरिस समझोते में भारत का जो रोल रहा उसने पूरी दुनिया में भारत को गवराव दिलाया है दावोस में अभी जो प्रदान मंत्री जी का उद्गाटन भासन था मैं मानता हूं हर भाट्ये के लिए गवराव का पिसा हुए सभापती महोदय दुनिया जिस दिसा में जा रही है प्रदान मंत्री जी ने बहुत विनम रता से किसी को भी निचाव दिखाए बगर देश कितना बड़ा है और कितनी उंचाई पर हम है वो दुनिया का का काम दावोस के अंदर किया है मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी ब सभापती महोदय अंत्रिक्स में 104 उग्र इसरों ने एक साथ छोड़कर रैकोर्ड बना है एक उग्र, दो उग्र, तेरा उग्र, तीस उग्र तक पहुंचे थे एक साथ 104 उग्र अंत्रिक्स में स्थाफित करकर इसरों ने एक रैकोर्ड बना है मैं मानता हूं कि इससे देश के सोचने का स्केल बदलता है देश का युवा हम सबसे पहले होने चाहिए इसकी भूख उसकी जगी है देश का स्केल बदलने का काम इस सरकार ने किया है डिज मैं मानता हूं सभावति मोहदय के बहुत बड़ी उपलब्ती है सभावति मोहदय जब हम सरकार में आये तब भ्रष्टाचार के लिए भी हमने कहा था कि हम इस देश के अंदर से भ्रष्टाचार को निर्मूल करने का निष्टावान प्रयास करेंगी सभावति मोहदय 12 लाक करोर के गपले घुटाले की सरकार के बाद हमारी सरकार बनी साड़े तीन साल हो गए मगर हमारे विरोधी भी हम पर भ्रष्टाचार का एक भी आरोट में बढ़ा सकते हैं इस पतार का हमने काम किया है कॉल ब्लोक की निलामी पारदर्सी तरिके से की ख़दानों की निलामी पारदर्सी तरिके से की स्पेक्ट्रम की निलामी पारदर्सी के तरिकों से की और एक तीनों निलामी में यूपीय सरकार के समय सुप्रीम कौट ने तीनों निलामियों को रद्ध करना पड़ा था और आज हम इतना निश्चित कह सकते हैं इसमें कोई ब्रश्टाचा नहीं हुआ है कालाधन के खिलाब एक सोची समझी रणनेती के तहर बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी गई है सब से पहला कैबिनेट का पहला प्रस्ताव एसाइटी को बनाके बनाने का हमने किया जिसको कई महिनों से सुप्रीम कोट के आदेश के उपरांत भी लड़काया जा रहा था सारी सुचना है एसाइटी को ट्रांसपर कर दी गई कई नए कानून बनाए बिरनामी संपती का कानू इसमें से एक है अंतराष्ट्य मंच उपर देश के वीत मंत्री और तुधान मंत्री जी ने चर्चाओं में काले धन के लिए एक अंतराष्ट्य सहमती बनाने का सफल प्रयोड पिया और इसके कारण पूरी दुनिया में बहुत बड़ा फाइदा हुए है साइप्रस मोरेश और सिंगापूर के रास्ते से जो पैसा आता था काला धन घूम कर आता था एक अलग तरीके से आता था वो संधियों को समय से पहले समाप्त कर दिया गया नौट बंदी के कारण भी बहुत बड़ा काले धन पर करहरा प्रहार हुआ है और तीन लाग से ज्यादा तीन लाग स से ज्यादा सेल कंपनियों को बंद करने का कांग की अब तक सतर साल के इतियास में जितनी भी सरकारे आई वो द्वंद में फसी रहें द्वंद में फसी के सरकार किसानों का विकास करेगी या उद्योगों को बढ़ावा देगी सरकारे द्वंद में फसी के सरकार गाहों का विकास करेगी या सहरों का विकास करेगी सरकारे द्वंद में फसी रिफर्म करेंगे या कल्यान राज्य की स्थापना करेंगे विदेश निती को तवज्जो देगे या रक्सा निती को तवज्जो देगे सरकार विरेक्रेट्स चलाएंगे या जन प्रतिनीरी चलाएंगे ये सरकार कोई भी द्वंद में फसे बगर ये सिद्ध कर दिया है कि किसानों का भी विकास होग सकता है उद्ध्योगों का भी विकास होग सकता है जाहों का भी विकास हो सकता है सहर का भी विकास हो सकता है दि प्रकार्स मेसे सरकर को बार ढिकाने का काम इस देश के प्रधान मंत्री नरिंडर मोदी जीने किया है, सवापती महोदे मल्लटीपाटी डेमो क्रिटीक सिस्ट्म में स्वभाववीख करियों को लोगों के सामने रखती हैं यह लोगों का दाई तो है इसलिए कई बार सधन की कारेवाही को देखने वाले लोग पसो-पस में पड़ते हैं कि सच क्या है जूट क्या है मिडिया में भी यह दोनों प्रकार के धवंध चलते रहते हैं मगर अगर लोगतंत्र में सरकार ठीक से चली या न चली इसका पैमाना क्या हो सकता है तो मैं मानता हूँ लोगतंत्र में सरकार ठीक से चल रही या नहीं चल रही इसका सबसे बड़ा पैमाना जनादेश हो सकता है जनादेश ही ताई करता है कि सरकार ठीक से चली या नचली 2014 की सरकार होने के बाद हर्याना में चुनावाया हम जीत कराएं कॉंग्रेस पार्टी हारी मारास में चुनावाया हम जीत कराएं कॉंग्रेस की सरकार गई जारखन में चुनावाया, हम जीत कराए, कॉंग्रेस की सरकार गई, कास्मीर में चुनावाया, हम जीत कराए, कॉंग्रेस की बिहार और दिल्ली में चुनावाया, हमारी सरकार नहीं बनी, पनमत प्रतिसत बढ़ा हमारा, आसाम में चुनावाया, कॉंग्रेस गई, भारतपा क मनिपूर में चुनावाया कॉंग्रेस गई भादपा की सरकार बनी उत्तरकदेश में चुनावाया सपा कॉंग्रेस आरी भादपा जिती और अभी-अभी गोवा में भी चुनावा हम फिर से एक बार जूत कराए सभापती महोदे गुजरात में भी चुनावाया 22 साल के बाद फिर से एक बार पांच साल के लिए रहा भाद ये जनका अपार जिती और अब हिमाचल में भी बातपा की सरकार बनी कॉंग्रेस गई सभापती महोदे अब कुछ लोगों को हार में भी जीत दिखाई पड़ती अब हम क्या करें इसका हमारे पास रास्ता ही नहीं एक राज्य ऐसा हो आजादी के बाद एक राज्य ऐसा हो जहां किसी एक दल को 49 प्रतिसत वाट मिला है तो मैं मानने को तैयार हाँ कि गुजरात में जनादेश प्रतिसत वाट हर दुसरा वाट भारती जनता पार्टी को प्राप्त हुआ है 22 साल साचन में रहने के बाद फिर से 5 साल के इस लिए जनादेश मिला है 1965 के बाद सभापती महोदा 1965 के बाद एक भी है क्या कर सकते हैं सभापती महोदे मैं इतना निश्चीक के कह सकता हूं कि तीन नासूर हमारे देश के लोक तंत्र को बहुत समय से डसे हुए वन्सवाद, जातिवाद और तुरुष्टी करन सभापती महोदय, उत्तरप्रदेश और गुजरात के चुनाव के बाद मैं भरोसे कह सकता हूँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रूतों की बड़ी उपलब्दी है कि इस देश के लोकतंत्र में से उन्होंने वन्सवाद, जातिवाद और तुरुष्टी करन को उखाड कर जैं हमारे लोकतंत्र को इस अभिसाब से मुक्त करने का काम भारतिय जन्ता पार्टी के हमारे नेता नरेंद्र मोदी जीने किया है सभापती महोदे हमने एक पारदर्सी सरकार चलाई है एक निणा एक सरकार चलाई है एक संवेधन सिल सरकार चलाई है और भारत जवरों को प्रस्ताफिक करने की सरकार साड़े तीन साल तक चलाई है इसलिए जनादेश मिला है राष्ट्रपती महोदे ने और इस देश के प्र लेके पार्लामेंट तक चुनाव अगर एक साथ होते हैं विधान सभा लोक सभा के चुनाव एक साथ होते हैं तो काफी खर्च में भी बच्चत होगी और वारम वार जो चुनावी आचार सहीता आती है इसके कारण विकास की बादा भी समाप होगा है हो सकता है कुछ लोगों से एक अनुरोध हैं कि इस पर एक अच्छी बहस्त देश में हम छेड़े सभी दल इसमें हिस्सा ले और एक साथ चुनाव के लिए एक साथ चुनाव के लिए आगे आएं और मैं कहना ही कहना चाहता हूं सभापती महोदे कि प्रधान मंत्री जी ने एक न्यू इंडिया का सप न देखा है जिसमें कोई बेरजगार न हो हर गर में बिजली हो सुद्ध पिने का पानी हो स्वास्त की सेवाए हो सीख्सा की सेवा बहुत अच्छे तरीके से हर व्यक्ति को मिल पाए और भारत का गवरव पूरी दुनिया में प्रस्ताफित हो इस प्रकार के नियू उंडि करकर मैं मेरी बात को समागत करता हूँ डॉक्तर पी विने सहसर बुद्धे तो मेक इस स्पीच सेकंडिंग दी मोशन मित्रो मेरा एक अन्रोदे आप लोगों से हाँ साई हाँ